हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. Rajan D के जब कभी भी कुछ बनाते हैं तो कुछ मसालेदार बनाते हैं और ऐसा बनाते हैं कि आपको एक सरप्राइज एलिमेंट, सच्चाई, जेन्युइननेस और जिसे कहते हैं ना रियल रखना, वो सारा कुछ आपको ब्लेंडेड तरीके से देखने को मिलता है, जैसे कि आपको फैमिली मैन के अंदर भी देखने को मिला। जब मैं फैमिली मैन के बारे में सोचता हूँ तो मुझे एक ऐसा लगता है कि एक ऐसे आदमी की कहानी है जो हमेशा ये सपना देखता है कि भाई मैं कुछ बड़ा काम कर पाऊँ। ओके, फैमिली की जद्दोजहद में बिजी रहते हैं। ऐसे ही फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं वो हमेशा यही सोचते रहते हैं कि यार जो हमारे फादर हैं या फिर जो भी हेड ऑफ the family है, जो भी फैमिली चला रहा है या फिर मदर भी हैं, इनफैक्ट कुछ एक सुपर चीज़ हो जिससे पता चले कि यार ये तो कुछ बड़े बड़े काम करता है। तो जो अंदर की जो डिज़ायर होती है ना कि एक ऑर्डिनरी आदमी भी कुछ बड़ा कर सकता है, देश के लिए कर सकता है या वैसे भी कुछ बड़ा कर सकता है, उस चीज़ को एक्सप्लॉइट करके the family man बनाया, जहाँ पर Manoj Bajpayee एक फैमिली मैन तो है बट साथ ही साथ में एक एजेंट भी है जिसको जो देश के गद्दार है उनको मिटाना है, पकड़वाना है, जो भी आप कह सकते हैं। और इस दौरान में जो भी किरदार उसके आसपास आते हैं वो बहुत ज़्यादा रियल रखे गए हैं। जैसे Manoj Bajpayee जो इक्वेशन थी शारिब हाशमी की, ऐसा नहीं है कि अगर वो एजेंट हैं तो वो सुपर ह्यूमन ही हो गए हैं, उनकी अपनी वनरेबिलिटी है, उनको भी गोली से डर लगता है। जैसे शारिब हाशमी का हम डर रहे थे कि सेकंड सीजन के अंदर बेचारा मरी ना जाए जब वो खेतों में फंस जाता है। ऐसी ही जो वनरेबिलिटी हमें दिखी प्रियमनी, जो कि उसकी डिस्टर्ब सी फैमिली चल रही है, इक्वेशन चल रही है अपनी वाइफ के साथ, शरद केलकर के साथ, उसका जो एक्स्ट्रा मैरिटल होते होते रोक रहा है या जो भी ऐसी इक्वेशन आ रही है एक दूसरे के साथ अटैचमेंट तो हुई, ये सब कुछ रियल किरदार हैं कि ऐसा हो सकता है। इस वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। आज हम आपके लिए अपडेट लेके आए हैं सीज़न थ्री के लिए कि सीज़न थ्री के अंदर क्या होने वाला है और आपको कब इसका ट्रेलर या फिर ये रिलीज़ होती हुई दिखेगी। पहले तो सीज़न वन जो था वो काफ़ी बढ़िया तरीके से हमें पाकिस्तान का एक कनेक्शन दिखाया गया और फिर क्लिफ हैंगर पे इस तरीके से छोड़ा गया था कि ऐसा लग रहा था कि शायद सब खत्म ही हो जाएगा इंक्लूडिंग Manoj Bajpayee. और सीज़न टू के अंदर भी हमें श्रीलंका का एक एंगल दिखाया गया और एंडिंग इस तरीके से कर दी गई कि हमें पता चल गया कि सीज़न थ्री जो होने वाला है वो मच बिगर होने वाला है। यहाँ पर चाइना का जो कन्फ्लिक्ट है नॉर्थ ईस्ट से शुरू होता हुआ उसको वो कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट करेगा। तो सीज़न थ्री किस डायरेक्शन में जाने वाला है वो हमें दिखता है। और ये पुष्टि भी अब हो गई है कि चाइना का ही हमारा बड़ा असाइनमेंट होगा, क्योंकि अब जो बड़ा एनिमी हमारा वैसे भी हो चुका है वो पाकिस्तान या श्रीलंका विलंका कुछ नहीं है, चाइना ज़्यादा बड़ा हमारा एनिमी हो चुका है और ये बहुत बारी वो हमें इसका डेमोन्स्ट्रेशन दे चुका है। यहाँ पर कहीं ना कहीं लैब ओरिएंटेड वायरस की भी बात छेड़ी जाएगी। यहाँ पर बहुत सारा डिजिटल वर्ल्ड दिखेगा आपको, टेक दिखेगा, पहले से ज़्यादा इसके अंदर एक्शन होने वाला है। ये सब चीज़ें यहाँ पर प्रॉमिस करी जा रही हैं और इसकी शूटिंग कभी भी अब शुरू हो सकती है। और फैमिली मैन का सीज़न थ्री आपको अर्ली दिसंबर के अंदर 2022 के अंदर दिखने की संभावनाएं बन रही हैं। अगर इसके अंदर कोई चेंज होगा तो मैं आपको बता दूंगा, which means कि नवंबर में आपको इसका ट्रेलर भी दिखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया सिस्टम हो गया है ये कि जल्दी जल्दी दिखाते जाओ, क्योंकि सीज़न वन और सीज़न टू के आते आते ऐसा कुछ हो गया था कि फर्स्ट टाइम इंडिया ने पैंडमिक का लॉकडाउन देखा, जिसकी वजह से सब कुछ स्टैंड स्टिल आ गया। We were not prepared, हमें पता नहीं था कि आइसोलेशन में भी रह के लोगों ने बड़ी बड़ी मूवीज़ प्रोड्यूस कर दी, डायरेक्ट कर दी, तो इसको कैसे करना है, तो कंप्लीट लॉकडाउन हो गया था। अब ऐसा नहीं है, टचवुड, फिंगर्स क्रॉस्ड, सब कुछ ठीक ठाक जा रहा है, जैसा इन्होंने सोचा था वैसा जा रहा है। और ये तो मेकर्स ने पहले भी क्लियर कर दिया था कि सीज़न टू की कहानी जब लिख रहे थे तो सीज़न थ्रू की थ्री की स्लेट जो थी, स्लेट मतलब कि पॉइंटर्स जो थे कि क्या होने वाला है वो ऑलरेडी चल चुके थे, तो उसको स्क्रिप्टिंग का काम उससे काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। तो अभी जो न्यूज़ आ रही है वही आ रही है कि दिसंबर में आपको ये देखने को मिलेगा और नवंबर एंड में आपको इसका ट्रेलर देखने को मिल जाएगा। तो बढ़िया ही है यार, मतलब जितनी जल्दी जल्दी हमें ये जो आइकॉनिक सीरीज़ हैं जो इतना थ्रिल देती हैं और जेट फिर भी एट the same time ऐसा नहीं है कि अनरियलिस्टिक हो रही हैं, रियल रखी गई हैं, किरदार रियल है, उनके इश्यूज रियल हैं, बिल्कुल ही सुपर ह्यूमन नहीं बना दिया है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से हमें लगता है। और ये हम जल्दी से सीरीज़ इकट्ठे देखेंगे और एंजॉय करेंगे। इसके अलावा कोई और अपडेट आती है, आगे पीछे कुछ डेट्स होती है, तो मैं अपने कम्युनिटी टैब पे आपको अपडेट कर ही दूंगा। तो जल्दी मिलते हैं यार एक और रिव्यू एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.